Hello everyone, my name is Umair Ravzal and you are watching Student Hub HD. आज मैं आपको सिखाऊंगा कि Windows 8 में हम स्क्रीन शॉट किस तरह से कैप्चर करते हैं. इसके हमारे पास टोटल तीन तरीके हैं. सबसे पहले हम लोग जिस चीज की तस्वीर खींचना चाहते हैं, उसे स्क्रीन पे ले के आते हैं. अब यहाँ पे मेरे पास एक वीडियो प्ले हो रही है और मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो की मैं एक तस्वीर खींच के अपने किसी दोस्त के साथ शेयर करूँ. तो मैं क्या करूँगा? विंडोस की की प्रेस करके रखूँगा और प्रिंट स्क्रीन का बटन दबाऊँगा. विंडोस, प्रिंट स्क्रीन. आपने देखा कि हमारी स्क्रीन ब्लिंक होई. अब यह तस्वीर खींची जा चुकी है और आटोमेटिकली एक फोल्डर में सेव हो चुकी है. बोग यह उते हैं लाइबरेरीस की अदेर पिक्चर्स का फौलडर. ओ यहां पर वहारां पास स्क्रीन veto का फोल्डर ऑ।मेटिकली बन जाता है इसमें हमारी तसवीर है वह सेव होचुकी है. अब इस तसवीर को हम लोग यूज कर सकते हैं कहीं भी किसी के साथ शेयर भी कर सकते हैं, कोई डेक्स्ट्रॉप वाल पेपर भी लगा सकते हैं अब सेकिंड मैथड को देखते हैं अगर हमारे पास मल्टीपल विंडोज ओपन हों मसला यहां पे जिस तरह मेरे पास गूगल क्रोम भी ओपन है और यहां पे फायर फॉक्स में गूगल भी ओपन है अब मैं चाहता हूँ कि जस्ट यह जो फ्रंट वाली विंडो है जस्ट यह फ्रंट वाली विंडो है इसकी सिर्फ और सिर्फ तस्वीर खिंची जाए तो मैं क्या करूंगा आल्ट का बटन दबा के प्रिंट स्क्रीन दबाऊंगा आल्ट प्रिंट स्क्रीन अब यह तस्वीर खुद बखुद जाके सेव नहीं होगी इसको हमें खुद सेव करना पड़ेगा तो मैं पहले पेंट ओपन करूंगा और वहाँ पे जाके Ctrl V प्रेस करूंगा अब आप देख सकते हैं कि कोई भी एक्स्ट्रा चीज साथ में नहीं हाई मतलब बैक्गराउंड का कोई भी विंडो यहाँ पे हमें शो नहीं हो रही जस जिस विंडो को हमने सिलेक्ट किया था जस्ट वो विंडो यहाँ पे शो रही है अब हम इसको थोड़ा सा एडजस्ट करके सेफ करते हैं अब सेफ करने के लिए मम सिंपल क्रॉड क्न्ट्रोल एस प्रेस करूँगा और उसको हम लोग save कर सकते हैं कोई भी नाम दे के फार इजलबल मैं इसको कहता हूं My Picture और उसको हम DEX-TROP के जब जब अब हमारे देख सकते हैं कि हमारे पास यह picture DEX-TROP पे save हो जब जुकी है अब हमारे बासcket तीसरा method है वो Windows 8 और Windows 7 के अंदर built-in available है आप अपने search बार में जाएंगे search और यहां पे आप snipping tool को search करेंगे snipping tool अब हम इस window को again जो है वो दुबारा से capture करते है using snipping tool आप यहां से simply new पे क्लिक करेंगे और वो आप से पूछ रहा है कि आपने किस-किस area की picture लेनी है अब आप simply यहां से इसको select कर लें मिसाल के तोर फे मैं just इस inner area की picture लेना चाहता हूँ तो आप इसको यहां से select कर सकते है जैसी आप select करके उसको छोड़ेंगे वो खुद बाखुद इसको एक editor में open करेगा अब आपने simply ctrl s प्रेस करना है और वो आपसे पूछ रहा है कि आपने कहां पे save करना है इसको कोई भी नाम दें और save के button पे click करेंगे और यह हमारे पास यहां पे picture जो है वो आके save हो चुकी है मैंने आपको तीनो तरीकों से picture को save करना बताया है Thank you very much for watching guys I hope you like my videos please subscribe to our channel student hub HD links are given below in the description